Hey guys, welcome back to another episode of crypto series. आज हम बात करेंगे wazirx token के बारे में। तो क्या है इस टोकन में ऐसा जो इसको काफ़ी टोकन से अलग बनाता है एंड इसकी काफ़ी कैपेबिलिटीज़ है इन फ्यूचर आगे ग्रो करने की। तो अब हम पहले इसका बेस देखते हैं, इसके चीज़ें देखते हैं जी, कस्टमर सपोर्ट कैसा है इसका। तो ये सबसे ओल्डेस्ट एक्सचेंज है इन इंडिया, तो इसका कस्टमर बेस भी बहुत बड़ा है विद स्टार्टिंग। तो ये आते ही कुछ ना कुछ अपने प्लान्स वगैरह, कुछ ना कुछ चीज़ें लाते रहते हैं मार्केट में, अलग अलग ऑफर्स लाते रहते हैं कि जिससे एंगेजमेंट हो। ये अपनी एडवर्टीजमेंट पे काफ़ी पैसा खर्च नहीं करते हैं, काफ़ी कम करते हैं, क्योंकि इनके पास काफ़ी बड़ा कस्टमर बेस है। जैसे कि आप सब देख ही सकते हैं कि कभी कभार ग्लिचेस हो जाते हैं, कभी कुछ हो जाता है, तो ये all because of customer base है। तो अब इनका देखते हैं हम ट्विटर हैंडल। ट्विटर हैंडल पे भी ये बहुत ज़्यादा एक्टिव है एंड काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव है। कस्टमर सपोर्ट इसका काफ़ी अच्छा है। अगर कोई भी बंदा ज्वाइन करेगा किसी crypto एक्सचेंज को तो वो पहले देखेगा कि कस्टमर सपोर्ट कैसा है, कि उनको कोई भी दिक्कत ना आए एंड ईजीली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो जैसे कि आप सब देख ही सकते हैं कि अभी जैसे वैक्स टोकन रिसेंटली लिस्टेड हुआ है, ये भी मेटावर्स बेस्ड टोकन है एंड काफ़ी अच्छा टोकन है। तो काफ़ी ज़्यादा टोकन्स वगैरह भी लिस्ट होते रहते हैं एंड wazirx भी, wazirx एज अ टोकन काफ़ी ज़्यादा एक्सचेंजेस पे लिस्ट होता रहता है। जैसे अभी पैनकेक स्वैप पे हुआ था, अलग अलग एक्सचेंज पे होते रहते हैं। तो अभी जैसे कि पैनल मीटिंग भी हुई थी, जिस जोन सी मीटिंग होती है मेन wazirx token, जो wazirx एज अ कम्युनिटी है वो मेन अपना एंगेजमेंट करता है। तो अब लेके चलते हैं हम wazirx के प्लेटफॉर्म के टुवर्ड्स कि कैसा है इसका इंटरफेस एंड कैसी चीज़ें हैं। जैसे कि अभी आप सब देख ही सकते हैं इधर जितने भी टोकन्स हैं, कौन कौन से टोकन्स बूम कर रहे हैं। अभी जैसे कि 1.5-2 हफ्ते से डंप चल रहा था, अब जैसे ही डंप ओवर हुआ है ऑल्ट कॉइन्स में भी रैली आना शुरू होएगी। बीटीसी अभी इतना नहीं बढ़ेगा क्योंकि अभी एक साइकिल चलती है, अभी सारा पैसा ऑल्ट कॉइन्स में आएगा। Then BTC dominance जैसे जैसे बढ़ेगी तो alt coins slowly and gradually बढ़ेंगे। तो अभी जैसे कि आप सब देख सकते हैं कि मेटावर्स टोकन काफ़ी ज़्यादा बूम कर रहे हैं। जैसे कि मेटावर्स टोकन फॉर एग्जांपल माना हो गया, इंजन हो गया एंड काफ़ी ये एलिस हो गया, my neighbour Alice, ये काफ़ी ज़्यादा टोकन्स बूम करते रहते हैं। अभी मेटावर्स का सीज़न चल रहा है तो धीरे धीरे ये अभी अलग अलग एक्सचेंजेस का भी आएगा। जैसे wazirx है, काफ़ी बार ये लिस्ट होता है अलग अलग एक्सचेंजेस पे एंड इसके हर क्वार्टर में बर्न होता है। जैसे जनवरी, फरवरी, मार्च, तो इसका अप्रैल में बर्न होगा, मई, जून, जुलाई, तो इसका हर क्वार्टर में एक बर्न होता है। जैसे कि इसकी जितनी भी सप्लाई होती है उसमें से 10% ये बर्न कर देते हैं अपना टोकन। तो बर्न की वजह से डिमांड और सप्लाई ज़्यादा हो जाती है इस टोकन की।
जैसा कि आप सब देख ही सकते हैं कि अभी अभी ये काफ़ी ज़्यादा बूम करा था, बर्न की वजह से ही करा था। 150 का $2.09 होके आया था। 8 कहा ये 60-70 पे था एंड कहा 150 पे होके आया था। तो अभी जो है इसका अभी करंट प्राइस चल रहा है 104.46 इंडियन रुपीस। तो अगर इसको आप 95 में ग्रैब अप कर सकते हो तो कर लो, because 95 पे अभी ये बिल्कुल नहीं मिलेगा। इसका अगला सपोर्ट है 110 टू 113। अगर उसको पार कर लेता है तो ये सीधा 125 पे जाएगा, 120 टू 25। अगर 125 को ही पार कर लेता है तो इसको कोई भी नहीं रोक सकता। इसके सिर्फ रेजिस्टेंस $2 पे है, then $3 पे है। तो ऐसे ग्रेजुअली इसकी रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट लेवल्स है। तो ये काफ़ी ज़्यादा BULLISH NEWS आती रहती है इसके बारे में मार्केट में। काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है एंड बहुत ही यूनिक प्लेटफॉर्म है। इस पे काफ़ी ज़्यादा वर्क भी हो रहा है, जैसे कि अभी ये इसका इंडिकेटर्स भी आए हैं काफ़ी, जो ट्रेडिंग व्यू से ही कोलैब में इंडिकेटर्स आए हैं इसके। एंड ये काफ़ी ज़्यादा इजी है, अगर आपको कोई फंड वगैरह एक्सचेंज करने हैं, जैसे binance में भेजने हैं, तो काफ़ी ईजिली ज़ीरो पेमेंट ज़ीरो फी के थ्रू सेंड हो जाते हैं। तो अब इसके और डीप में लेके जाते हैं कि इसकी क्या सप्लाई है, क्या मैक्सिमम सप्लाई है एंड कहाँ तक इसकी कैपेबिलिटीज़ है। देखते हैं wazirx token के बारे में। तो wazirx की जो मार्केट कैप है वो काफ़ी अच्छी है, मतलब काफ़ी डिसेंट है, जो बहुत अच्छा नंबर निकल के आता है। ठीक है, अब जो सर्कुलेटिंग सप्लाई है, सर्कुलेटिंग सप्लाई भी 1 बिलियन है, बट ये धीरे धीरे जैसे कि आपको बताया कि ये बर्न होते रहते हैं तो ये ख़त्म हो जाता है। बर्न इन the sense ये एक डिलीटेड अकाउंट में, डेफ्थ अकाउंट में चले जाते हैं। ठीक है, तो उसको वहाँ से रिकवर करना पॉसिबल नहीं होता। तो ये अभी करंट 1.30 की वैल्यूएशन पे है एंड काफ़ी ज़्यादा ये बूम कर सकता है आने वाले टाइम में। इसकी मार्केट रैंक 166 है एंड देख सकते हैं आप जैसे 73,000 बंदों की वॉच लिस्ट पे है ये। तो वॉच लिस्ट भी मैटर करती है कितने बंदे इसको कंसिडर करके चलते हैं। तो जैसे ही इसमें इंक्रीज आता रहता है, ये बर्न की वजह से इंक्रीज आता है, लिस्टिंग की वजह से इंक्रीज आता है एंड कस्टमर बेस तो इसका ऑब्वियसली जैसे जैसे ग्रेजुअली बढ़ता जाता है। अभी जैसे ही इंडिया में crypto एज अ एक तो लीगल टेंडर और एक एज अ उसको एसेट, दो चीज़ें होती है। लीगल एसेट एज अ आप कम्युनिटी, जैसे आप गोल्ड रखते हो या कुछ भी रखते हो तो वो एज एन एसेट रख रहे हो, तो अगर वो हो जाएगा इंडिया में, जैसे कि अब फरवरी सेशन में आने वाला है। अगर वो हो जाएगा तो ये टोकन और भी ज़्यादा बूम करेगा एंड काफ़ी कस्टमर बेस इससे और जुड़ेगा। तो I hope कि ये टोकन आने वाले कुछ टाइम में $10 to $12 जाए एंड $10 to $12 तो काफ़ी शॉर्ट टर्म टारगेट है, ये लॉन्ग टर्म में बहुत बुलिश कॉइन है। BNB भी इतने ही प्राइस में मिलता था आज से 2 साल पहले, तो आप समझ सकते होंगे अगर उसका BNB का 10% भी अचीव कर लेता है तो इसके लिए बहुत बड़ी बात है एंड काफ़ी ज़्यादा ये ऊपर जा सकता है token, near about $10 to $12 तो इसका शॉर्ट टर्म टारगेट है till the month of February March. तो I hope you like this video, please comment, subscribe and like this video and बताना ज़रूर कि आपको क्या और चाहिए, क्या और टॉपिक्स के बारे में जानना है, तो I will help you out. Thank you so much guys.